इसके लिए एक फंगिसाइड होता है जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है नाम, ठीक। सो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और गाइज़ यहाँ पे मैं बताने चल रहा हूँ कि ये अभी आपके सामने मिट्टी जैसी जो चीज़ दिख रही है, ये कोई खाद नहीं है और ना ये गोबर का सूखा कड़ है। ये आप लोग जान ही चुके होंगे, जहाँ तक जो नए हैं या समझने की अभी तक दिमाग <laughs> लगा रहे हैं। ये एक्चुअली है क्या, ये है coco peat, यानी कि नारियल का बुरादा। अब आप कहेंगे कि भाई ये तो बहुत गंदा। जी हाँ, ये यूज हो चुकी है हमारी coco peat इस समय। तो चैनल पे बने रहिए और आज मैं इसी बारे में आपसे इस वीडियो पे चर्चा करने चल रहा हूँ कि जो coco peat इस तरह से यूज हो चुकी है, ठीक है, जिसमें ये देख रहे हैं कैपिलरी एक्शन के लिए ये यहाँ पे इसका ये भी है, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं। ये नेट कप में लगाया गया था, अब ये इसके अंदर रूट्स भी है जो कि ये एक साल पुरानी है और इसका हम जो है दोबारा से यूज़ कैसे करेंगे। तो दोबारा से यूज़ करने के लिए हमको क्या करना है कि देखिए इसमें पेड़ पत्ती भी है, रूट सबसे ज़्यादा है और ये पूरी तरह से गंदी हो रखी है। तो इसमें हमको करना क्या है कि इसको साफ़ करना है। तो साफ़ करने का पूरा प्रोसेस देखने के लिए आपको मेरे चैनल पर बने रहना है और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि ये जो जानकारी है ये आपके लिए है कि हम दोबारा से यूज़ में कैसे लाएं coco peat को। जो हमारी coco peat हम ख़रीद लेते हैं एक बार और वो दोबारा हम सोचते हैं कि बेकार हो गई या गंदी हो गई, उसको हम फेंक दें ये coco peat को। तो अभी करना क्या है आपको, सिंपली ये इसको जो है साफ़ करना है। तो आप साफ़ कैसे करेंगे और दोबारा यूज़ में कैसे लाएंगे, और ये दोबारा यूज़ में आने के बाद, मतलब ये साफ़ होने के बाद कैसी लगती है, आप यकीन नहीं करेंगे कि जैसी नई coco peat होती है सेम एज it is ये उसी तरह से होगी। तो रीयूज़ लाने के लिए हमको क्या करना है, चलिए पूरा वीडियो यहाँ पे देख समझते हैं, क्योंकि यहाँ पे मैं बताने चल रहा हूँ कि कैसे। अब मैं कैमरा को यहाँ पे अपने इस ट्राइपॉड पे माउंट करने चल रहा हूँ और यहाँ पे मैं दिखाऊंगा कि ये जो coco peat है ये कैसे हम रीयूज़ में ला सकते हैं, क्योंकि अब जो समय है वो है hydroponic करने का। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं, बट चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए और वीडियो को ज़रूर लाइक ज़रूर करिएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें इसकी सफाई करनी है, तो मैं कैमरा माउंट करता हूँ और सारा प्रोसेस आपको वॉइस ओवर पे भी बताऊंगा और यहाँ पे भी जो बता सकता हूँ वो चीज़ समझाऊंगा। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं। सो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर ये देखिए, ये जो आपके सामने मैंने पहले बताया कि coco peat ये मेरी यूज़ की हुई पिछले साल की है। अब इसको मैंने खूब अच्छी तरह हाथों से मसल लिया है और इसको मसलते हुए अब जो है क्या करना है कि इसमें काफ़ी ज़्यादा जाला होगा या जो रूट्स होगी, तो रूट्स तो देखिए वो सड़ जाती है ऑटोमेटिक पानी पाते पाते, लेकिन कुछ मोटी रूट्स होगी उसके कुछ जाले होंगे या तो फिर coco peat के रेशे होंगे, ठीक है, थ्रेड्स, तो वो कहीं ना कहीं रूट्स को फैलने में अवरोध पैदा करती है, ठीक है, मुश्किल में। तो अब क्या है, इसको इस तरह से हम लोग इसको अपने भाषा में ऐसे हाथ से इसको इस तरह से करके और इसको साइड करके फेंक देंगे। अब इसका कोई काम है नहीं ना, तो इसको हमने यहाँ पे फेंक दिया। अब इसके बाद में हम जो है इसको खूब अच्छी तरह से इसी तरह से हाथ से तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद में अब ये देखिए, ये मैंने इसमें बैग में भी डाला था, यहाँ पे भिंडी भी लगाई थी, तो इसको भी मैं खोलूँगा। अब देखिए ये एक साल की हो गई है, मैंने पिछले साल बरसात में लगाई थी और ये इस तरह से यहाँ पे हो गया। अब इसको मैंने निकाल लिया, अब इसको फोड़ूंगा। अब फोड़ने के बाद में अब जो है इसको, इसमें भी देखिए जड़ निकलेगी। ये देखिए जो रूट्स है ये निकल रही है। अब इसको भी इस तरह से मैं मसल करके साफ़ करूँगा। अब प्रोसेस हो गया मसलने के बाद में। अब यहाँ पे पानी का, तो पानी मैंने इसको ऐड किया। ऐड करने में क्या है ना कि आप लोग जो है यहाँ पर कोई भी फंगस, जो फंगी वाली एंटी फंगल होती है उसको यहाँ पे डाल सकते हैं, मार्केट से ला सकते हैं। इसके लिए कोई ज़रूरत नहीं है कि कौन सी होनी चाहिए ये बता दीजिए आप, तो ये वाला क्वेश्चन मत पूछिए। फंगल की दवाई बहुत सारी होती है एंटी फंगल, ठीक है, उसको मिला करके यहाँ पे आप इसमें धुलना इसको स्टार्ट करिए। और जो भी मोटी रूट्स, पत्ते या जो भी है वो सारी चीज़ें आप हल्के हल्के हाथों से इस तरह से करेंगे, ताकि क्या होती है ना कि जो कुछ मिट्टी होती है, बहुत सारे गंदी चीज़ें होती हैं, वो हल्का सा फ्रेश हो जाती है। मतलब देखिए coco peat कभी भी ख़राब नहीं होती है। और इस तरह से इसको हम लोग धुलने, हाँ थोड़ा धुलने में हाथों में लगता है, चिपचिपाता है, हाँ, तो इसको हम इस तरह से इसको क्लियर करेंगे। और क्लियर करने के बाद में इसको हम क्या करेंगे कि एक डिब्बे में इसको हम भर लेंगे, ठीक है। बट इसको करना क्या है कि हमको पहले निचोड़ना है, अच्छे से दबा दबा करके निचोड़ना है। और इसको हम डिब्बे में अभी फ़िलहाल के लिए सीधी एज it is इसको भरेंगे, ठीक है। तो ये प्रोसेस हमको करते रहना है, ये लंबा प्रोसेस है। तो यहाँ पे ये ख़त्म होने के बाद देखिए मिट्टी दिख रही है यहाँ पे मेरे हाथ में। लास्ट में देखिए मैंने बोला था ना कि मिट्टी दिखेगी, तो यहाँ पे वो मिट्टी आ गई। अब मिट्टी आने के बाद में देखिए ये पूरी तरह से वो मिट्टी है जिसको मैंने छान लिया, अलग कर दिया है। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो है coco peat यहाँ पे मैंने धुल दी है और इसके लिए एक फंगिसाइड होता है जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है नाम, ठीक है। तो उस फंगिसाइड को यहाँ पे धुलते टाइम आप इसका यूज़ कर सकते हैं। हालांकि मैंने यूज़ नहीं किया क्योंकि मेरी coco peat जो है बहुत ही अच्छी है और अभी बहुत बढ़िया चल रही है। तो इसको धुल करके मैं सूखने दूंगा और थोड़ी सी जब नमी रह जाएगी हल्की सी तो इसको भर करके रख लूँगा यूज़ करने के लिए। और ये काफ़ी अच्छी हो गई है। और जो थोड़ा बहुत और रेशियस निकलेंगे उसको हाथ से ऐसे ऐसे करूँगा और फिर वो जो है पूरी तरह से हो जाएगी। तो इसको इस तरह से आप रीयूज़ में ले सकते हैं, ठीक है। तो फाइनल कैसा लगा प्लीज़, मतलब वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे बताइएगा। और ये चीज़ जो मैंने बताई क्या ये आप पहले से जानते थे या नहीं जानते थे, पता नहीं अच्छा लगा या बुरा, लेकिन मुझे लगा कि ये चीज़ आपको बतानी चाहिए तो मैंने बताई। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दीजिए अतुल को इजाज़त, टिल then good bye. तो नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दीजिए अतुल को इजाज़त, टिल then good bye.